हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों ने अब तक अपना UPSSSC PET का Score Card चेक कर लिया होगा। अगर आप अभी तक भी चेक नहीं कर पाए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपने डिटेल्स शेयर कर सकते हैं, मैं चेक करके आपको बता सकता हूं। आपको मालूम होगा, मैं बहुत पहले ही बताया था कि जो UPSSSC PET है केवल Score Card जारी करेगा, कोई रिजल्ट या कोई कट ऑफ जारी नहीं करेगा। ठीक है, बहुत से लोग पहले उम्मीद कर रहे थे कट ऑफ आएगा, पता चल जाएगा कि मैं इसके लिए एलिजिबल हूँ नहीं हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मैं आपको बताया भी था कि वहाँ पे क्या क्या शो किया जाएगा, आपका रॉ स्कोर, नॉर्मलाइज स्कोर और फिर आपका क्या होगा, अब परसेंटाइल शो किया जाएगा। तो सब कुछ यहाँ सामने आपके आ चुका है, यानी कि कह सकते हैं एक तरह से ऑलमोस्ट कट ऑफ ही है। बस क्या है, अभी UPSSSC ने रूल क्लियर नहीं किया है कि कितने कैंडिडेट्स को बुलाना है, कितने कैंडिडेट्स को नहीं बुलाना है। इसके पीछे भी एक रीज़न है, एक लॉजिक है, क्या है, पैसे कमाने का जरिया। आपको मालूम होगा कि जब किसी को मालूम नहीं रहेगा कितने कट ऑफ पे बुलाया जाए, कितने कट ऑफ पे नहीं बुलाया जाएगा, और फॉर्म तो सबसे लिया जाएगा तब, तो इससे क्या होगा, उनकी कमाई हो जाएगी। फिर जब एडमिट कार्ड देने की बारी आएगी तो कट ऑफ डिसाइड कर लिए जाएंगे। ऐसा भी न्यूज़ बीच में आया था, आपको मालूम होगा। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ क्यों कह रहा हूँ कि इतने परसेंटाइल वाले बिल्कुल सेफ हैं, बहुत कम जाएगा कट ऑफ, पचपन प्लस वाले भी लेखपाल बन सकते हैं। अब केवल तैयारी पर फोकस करो। जी हाँ फ्रेंड्स, कल से जब से रिजल्ट आया है तब से जो लोग पचास पचपन कट ऑफ बता रहे थे, पैंतालीस बता रहे थे, वो नब्बे पंचानवे बताने लगे हैं परसेंटाइल में। ठीक है, यानी कि मार्क्स में अगर बात करें तो लगभग लोग कह सकते हैं कि बहत्तर तिहत्तर से सत्तर कह सकते हैं, इतना मार्क्स बता रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपसे शुरू से बोल रहा था कि अगर आपका 65 प्लस स्कोर है तो आप बिल्कुल सेफ हैं, आपको कोई भी रोक नहीं सकता है। मैं शिफ्ट टू की बात कर रहा था और शिफ्ट वन में 55 प्लस बात कर रहा था, बिल्कुल सेफ है, कभी भी कोई आपको बाहर नहीं कर सकता है। तो अभी भी यही बात है फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी शिफ्ट है, अगर आपका स्कोर 55 प्लस है तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, चाहे लेखपाल की वैकेंसी हो चाहे कोई अदर वैकेंसी हो। मैं अभी बताता हूं कैसे। ठीक है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है और कट ऑफ भी वाकई कम जाने वाला, जैसे कि मैं आपसे पहले भी कहा था। तो फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात यह है, अभी ये एक कंफ्यूजन बना हुआ है लोगों के माइंड में कि जो कट ऑफ होगा सारी वैकेंसी का अलग-अलग आएगा या कंबाइंड आएगा। अभी तो कुछ यूट्यूबर ये हल्ला करने लगे हैं कि कट ऑफ जो है आज ही कल में आ जाएगा, रिजल्ट के एक दो दिन बाद। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कभी भी UPSSSC ने बताया नहीं है कि हम कट ऑफ अगले दिन देंगे फिर दो दिन बाद देंगे। ठीक है, यहाँ पे दो तरह के कट ऑफ डिसाइड हो सकते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि इतने परसेंटाइल वाले तो बिल्कुल सेफ हैं और पचपन प्लस वाले भी लेखपाल बन सकते हैं। ठीक है, वो डिपेंड करता है कि कौन से क्राइटेरिया को, कौन से रूल को फॉलो किया जाता है UPSSSC के तरफ से। ठीक है, तो अगर हम बात करें फ्रेंड्स, अगर अलग-अलग कट ऑफ बनाते हैं सारी वैकेंसीज का, तो यहाँ पे पता है क्या होगा, बहुत कम कैंडिडेट सुने जाएंगे और उन्हीं को बार-बार सारी वैकेंसीज में मौका मिलेगा, यानी केवल पाँच परसेंट दस परसेंट लोगों को। ठीक है, दस परसेंट नहीं जा पाएगा, पाँच परसेंट के अंदर सब सिमट जाएंगे कि कुछ वैकेंसी में पोस्ट बहुत कम है, दो दो हज़ार हैं। ठीक है, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं क्या होने वाला है। तो अगर हम बात करें, अगर पोस्ट वाइज कट ऑफ जाता है, यानी लेखपाल के अलग कट ऑफ डिसाइड होता है, वीडियो के अलग कट ऑफ डिसाइड होता है, जूनियर असिस्टेंट के अलग कट ऑफ डिसाइड होता है, तो फिर कितना परसेंटाइल पे आप सेफ हैं, ये हम बात करते हैं। तो फ्रेंड्स इस मतलब कंडीशन पे भी मैं आपको बताया था कि जिसका भी स्कोर 95 परसेंटाइल से ऊपर है वो बिल्कुल सेफ है, उसे कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, उसे कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अदरवाइज एलिजिबल तो 90 परसेंटाइल वाले भी रहेंगे, ये मैक्सिमम चांसेज हैं। ये मैं आपको बहुत पहले बताया था, आप मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। UPSSSC PET related मेरा एक वीडियो केवल गलत साबित हुआ है, मैं वो भी बताता हूँ क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, मैं कोई बात छिपाता नहीं हूँ, जो गलती होता है मैं बताता हूँ साफ साफ। गलत ये हुआ, मैं आपसे बोला था अक्टूबर में रिजल्ट नहीं आएगा, रिजल्ट 5 नवंबर के बाद आने की उम्मीद है, यानी 5 से 10 नवंबर के बीच आने की उम्मीद है, मैं आपसे ये बोला था। उसका रीज़न क्या था? रीज़न मैं ये बोला था नॉर्मलाइजेशन को लेकर के काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हो गया UPSSSC के बीच, यानी UPSSSC परेशान है कि नॉर्मलाइजेशन कैसे करे कैसे ना करें। तो फ्रेंड्स उसका ही कारण है कि रिजल्ट इतना जल्दी आया है और नॉर्मलाइजेशन को फॉलो नहीं किया गया। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको धक्का लग सकता है, नॉर्मलाइजेशन को फॉलो नहीं किया गया है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कोई भी रिजल्ट उसमें जब नॉर्मलाइज स्कोर होता है तो डेसिमल के बाद 5 डेसिमल प्लेस पे होता है, 5 डिजिट तक होता है, यहाँ पे 2 डिजिट तक है, यानी कि यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन तो किया गया है, लेकिन क्या है मैनुअल किया गया, ऑटो नहीं किया गया, यानी कंप्यूटराइज नॉर्मलाइजेशन नहीं है, ये ह्यूमन के थ्रू नॉर्मलाइजेशन किया गया है, ऑटोमेटिक मतलब ऑटोमेटिक नहीं किया गया है, ह्यूमन अपने अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर लिए हैं, जो काफी गलत है। नॉर्मलाइजेशन ऐसे नहीं होता है। लेकिन जब परसेंटाइल निकाला गया वहाँ कंप्यूटराइज परसेंटाइल निकाला गया, क्योंकि आप वहाँ देख सकते हैं डेसिमल के बाद 5 प्लेस तक डिजिट लिखे गए हैं, ठीक है। लेकिन जो नॉर्मलाइज स्कोर है उसमें काफी धोखा हुआ है फर्स्ट शिफ्ट वालों के साथ, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट वालों का पेपर थोड़ा टफ था, मैं आपसे शुरू से कह रहा था 4 से 8 नंबर का डिफरेंस आ सकता है। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं चाहे फर्स्ट शिफ्ट हो या फिर सेकंड शिफ्ट हो, जिनके मार्क्स काफी कम है उनके डिक्रीज भी 1 से 1.5 तक होगा, चाहे आपका फर्स्ट शिफ्ट हो चाहे सेकंड शिफ्ट। और जिनके मार्क्स काफी अधिक हैं, यानी कि जिनके मार्क्स कह सकते हैं 80 प्लस है, उनके क्या हुआ है, डिक्रीज हुए हैं तो मैक्सिमम 0.3 0.4 तक हुए या फिर इंक्रीज हो गए। ये कैसे हुआ है? ये लोग क्या किए, केवल एक्यूरेसी चेक कर लिए हैं। अगर किसी ने 99 अटेम्प्ट किया उसका 90 सही निकल गया है तो उसके मार्क्स को प्लस कर दिए, और अगर किसी ने 99 अटेम्प्ट करके 50 सही कर दिया है तो उसके मार्क्स को उन्होंने डिक्रीज कर दिया। ये काम किया, केवल एक्यूरेसी चेक किए हैं। ये लोग क्या किए हैं, पेपर के लेवल को नहीं चेक किया, और पेपर के लेवल को कभी मैनुअली नहीं चेक कर सकता है, वो ऑटो कंप्यूटर कंप्यूटर चेक कर सकता है कि पेपर का लेवल किस शिफ्ट में कैसा था, किस शिफ्ट में कैसा नहीं था, यानी किस शिफ्ट का एवरेज स्कोर क्या था, किस शिफ्ट का एवरेज स्कोर क्या था, तो कंप्यूटर ही डिसाइड कर सकता है, जो कंप्यूटर के थ्रू नहीं किया गया है। लेकिन अब मुझे कोई उम्मीद नहीं कि रिजल्ट में कोई चेंजिंग होने वाला है, Score Card में कोई चेंजिंग होने वाला है। मिस्टेक तो हुआ UPSSSC तरफ से जल्दबाजी के चक्कर में, और जल्दबाजी क्यों किया गया है, चुनाव के चक्कर में। अगर चुनाव ना होता तो ये लोग अच्छे से नॉर्मेशन जरूर करते हैं यहाँ पे, लेकिन चुनाव के इसलिए नॉर्मेशन नहीं किया, केवल मैनुअल स्कोर शो कर दिए कि आपका मान लीजिए रियल स्कोर ये है और फिर नॉर्मलाइज स्कोर ये है, तो किसी का माइनस किसी का प्लस कर दिया, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया। मैक्सिमम हम कह सकते हैं 2 मार्क्स का डिफरेंस जरूर हुआ है, ठीक है, किसी का प्लस हो तो किसी का माइनस हो, मैक्सिमम 2 तक, उससे अधिक नहीं हुआ है, जो काफी गलत है। और इन्होंने यही कारण एक बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं लाया, क्योंकि उनको मालूम है हम सबका मैनुअल कर रहे हैं तो हमें आइडिया नहीं है किसका कितना मार्क्स बढ़ सकता है, किसका कितना मार्क्स घट सकता है।
इसलिए अगर हम मैनुअली बहुत ज़्यादा डिफरेंस शो कर देते हैं तो फिर कैंडिडेट्स परेशान हो सकते हैं, कोर्ट भी जा सकते हैं। तो यही कारण इन्होंने डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं रखा, यानी नॉर्मलाइजेशन कुछ किया ही नहीं, सिंपल सी बात यही है। केवल इन्होंने क्या किया है, परसेंटाइल के थ्रू एक आपका रैंक बना के दे दिया है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कट ऑफ दो तरीके से जो डिसाइड होंगे वो कैसे होंगे। तो अगर कट ऑफ फ्रेंड्स अलग अलग बनते हैं, यानी कि लेखपाल का अलग बाकी वैकेंसीज का अलग बनता है, तो आपको मालूम है ये पंद्रह गुना बुलाने को बोले, यानी कि लगभग आप जानते हैं कि अट्ठारह लाख कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे पूरे पेट में, सत्रह लाख निन्यानवे कुछ अपीयर होते हैं, लगभग अठारह लाख हम मान सकते हैं। तो अगर ये लोग मान लीजिए लेखपाल अलग से बुलाते हैं तो लगभग एक लाख बीस हज़ार कैंडिडेट्स को इन्हें बुलाना है, यानी कि इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो आपका जो सेफ मतलब परसेंटाइल होगा वो 92 परसेंटाइल होगा। लेकिन अभी आप ध्यान दीजिए इसके आगे, 92 परसेंटाइल तब होगा जब ट्रिपल सी का बाउंडेशन नहीं रहेगा, ठीक है, तो बिल्कुल सेफ होगा। और अगर ट्रिपल सी का बाउंडेशन नहीं रहता है, लेखपाल कट ऑफ अलग से बनता है, बाकी कट ऑफ अलग से बनता है, तो 90 परसेंटाइल वाले भी बिल्कुल सेफ। मैं बताता हूँ कैसे, क्योंकि इसमें बहुत से लोग हैं जो अपीयर नहीं होंगे, क्योंकि जो बड़े बड़े एग्जाम्स देते हैं, यूपी पीसीएस लोअर वगैरह देते हैं, उसके लिए इन्होंने यहाँ पेट में अपीयर हुए वो लोग, ठीक है, इस वजह से वो लेखपाल के एग्जाम नहीं देंगे। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि अगर ट्रिपल सी नहीं लगता है तो भी 90 परसेंटाइल वाले बिल्कुल सेफ हैं, अगर अलग कट ऑफ बनता है तो भी। लेकिन आपको लगभग कंफर्म है ये बात, ट्रिपल सी यहाँ लगने वाले, मैं पहले से बोल रहा हूँ, जब हम लोग का पिछली बार जब ज्वाइनिंग हुआ था तो वहाँ पे कुछ लोग नहीं किए थे ट्रिपल सी, पहले से ट्रेनिंग में ट्रिपल सी कराया गया था, लेकिन यहाँ पे कंपलसरी कर दिया जाएगा इस बार और आपका ट्रिपल सी पहले से लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब ट्रिपल सी लगेगा तो आपका कट ऑफ वैसे ही डाउन हो जाएगा, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनका 95 परसेंटाइल होगा, 96 परसेंटाइल होगा, उनके पास ट्रिपल सी नहीं होगा। तो इस हिसाब से जो होगा आपका, और जो कट ऑफ आ जाएगा 87, 88 परसेंटाइल तक या 85 तक भी आ सकता है अगर ट्रिपल सी का बाउंडेशन लगता हो तब। और ये भी तब किस कंडीशन पे है, जब क्या हो कट ऑफ अलग अलग डिसाइड हो। कट ऑफ लेकिन अलग भी डिसाइड नहीं होगा, रीजन ये है अलग अलग डिसाइड होने पे क्या है, कुछ पोस्ट में काफी कम वैकेंसी, मतलब कुछ वैकेंसी में काफी कम पोस्ट है, जिसमें क्या होगा केवल दो परसेंट तीन परसेंट बुलाना पड़ेगा और वही कंपटीशन फाइट करेंगे, जबकि वो कहीं ना कहीं सिलेक्शन ले चुके हैं किसी अदर एग्जाम में। तो इस हिसाब से कहा जा सकता है कि कट ऑफ अलग अलग डिसाइड नहीं होना चाहिए, कट ऑफ कंबाइंड डिसाइड होना चाहिए। तीस हज़ार वैकेंसी है तो मान के चलिए कि साढ़े चार लाख कैंडिडेट्स को इन्हें बुलाना ही बुलाना है, और अगर साढ़े चार लाख कैंडिडेट्स को बुलाना है तो आप समझ सकते हैं साढ़े चार लाख कैंडिडेट्स का मतलब क्या होता है। साढ़े चार लाख कैंडिडेट्स का मतलब यही है कि परसेंटाइल में अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि लगभग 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 ये जो है आपका ट्वेंटी फाइव परसेंटाइल तक, यानी सेवेंटी फाइव परसेंटाइल तक को भी बुलाएंगे ये लोग, जिनका परसेंटाइल स्कोर 75 है। यानी कि कह सकते हैं अगर आपका रॉ स्कोर या फिर नॉर्मल स्कोर 55 प्लस है तो भी आप बिल्कुल सेफ हैं, चाहे लेखपाल की वैकेंसी हो, चाहे कोई अदर वैकेंसी हो, चाहे कुछ भी हो, आप बिल्कुल सेफ हैं, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कट ऑफ कंबाइन होने वाला है और ट्रिपल सी का बाउंडेशन लगने वाला है। तो बहुत से लोग जो है यहाँ पे बाहर हो जाएंगे, एलिजिबल नहीं हो पाएंगे लेखपाल के लिए जब ट्रिपल सी लग जाएगा तो, क्योंकि बहुत से लोग केवल टेंथ पे ही यहाँ पे अप्लाई कर दिया और अच्छा स्कोर भी कर लिया है, तो लोग वैसे ही बाहर हो जाएंगे। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आपके 55 प्लस भी बनते हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं और आपको केवल तैयारी पे फोकस करनी चाहिए, बाकी किसी बात पे ध्यान नहीं देनी चाहिए कि नाइन्टी, नाइन्टी टू परसेंटाइल कोई कट ऑफ बता रहा है, कोई नाइन्टी थ्री परसेंट बता रहा है, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। अगर अलग अलग कट ऑफ बनता है तो भी 92 नहीं जाएगा, उससे कम ही कट ऑफ जाएगा, क्योंकि कुछ लोग एब्सेंट हो जाएंगे, क्योंकि कुछ लोग इसमें अपीयर ही नहीं होंगे, कुछ लोग के पास ट्रिपल सी नहीं रहेगा। लेकिन अलग कट ऑफ बनने के चांसेस बहुत कम है, कट ऑफ जो आपका बनेगा कंबाइंड बनेगा। कंबाइंड बनने का रीजन यही है ताकि सबको मौका मिल सके, अदरवाइज ये जो है आपका एलिजिबिलिटी टेस्ट का कोई मतलब नहीं। एलिजिबिलिटी टेस्ट का मतलब यही होता है कि सबको मौका दिया जाए और थोड़ा सा छटनी कर दिया जाए। तो वही काम किया जा रहा है, जहां 18 लाख बैठे थे वहां आप 4.5 लाख बैठेंगे, बस बाकी कुछ नहीं है। यानी कि अभी भी मैक्सिमम लोगों को मौका मिलने वाला है, जो एवरेज स्टूडेंट है उनको भी मौका मिलने वाला है। नहीं अगर आपके स्कोर 55 प्लस है और यानी कि परसेंटाइल बात करें 75 प्लस है परसेंटाइल में, तो आप बिल्कुल सेफ हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।